नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ होममेड पलम जैम की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाने के लिए हम कोई भी प्रिज़र्वेटिव का यूज नहीं करेंगे। इसे देखकर आपको बिल्कुल बाज़ार जैसी जैम लग रही होगी। इसे हमने बस तीन इंग्रेडिएंट्स से बनाकर तैयार किया है। मैं जैम को ब्रेड के ऊपर स्प्रेड कर कर दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से ब्रेड पर जैम स्प्रेड हो रहा है। चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने हाफ़ के जी प्लम यानी आलू बुखारा लिया है, जिसे हमने पहले से ही अच्छे से धो लिया है। अब इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब बीच में जो बीज है उसे हम अलग कर लेंगे। जब तक मैं प्लम को काट रही हूँ, अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें। अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने प्लम को छोटे-छोटे पीसों में काट कर तैयार कर लिया है। हमने यहाँ पर पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें हम प्लम के पीसों को डाल देंगे। अब इसमें हम एक कप चीनी डालेंगे। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा चीनी ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब इसमें हम एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। हम चीनी को डिजॉल्व होने तक गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और इसी तरह हम चलाते रहेंगे। अब देख सकते हैं चीनी अच्छे से घुल चुकी है। अब इस टाइम पर गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। इसे हम जब तक पकाएंगे जब तक कि प्लम अच्छे से गल ना जाए। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा प्लम अच्छे से गल चुका है और पक भी चुका है। अब इसे हम पोटैटो मैशर की हेल्प से इसे एक सार कर लेंगे। इस तरह से आप करेंगे, देखेंगे कि जैम अब गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इसी तरह हम जो भी प्लम के जो टुकड़े हैं उसे मैश कर लेंगे। आप देख सकते हैं जो प्लम का जो पीस है अच्छे से वो मैश हो चुका है। देख सकते हैं हमारा जैम कितने अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम दालचीनी का टुकड़ा निकाल लेंगे जो हमने पहले डाल दिया था। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अगर जैम आपके चम्मच के ऊपर इस तरह से कोट हो जाए तो समझ जाए कि आपका जैम पूरी तरह से तैयार है और आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। आपको जैम को इतनी गाढ़ी रखनी है क्योंकि ठंडी होगी तो और भी जैम थिक हो जाएगी। इस टाइम पर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर कर इसे ठंडा होने देंगे। जैम पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। आप देख सकते हैं पहले से ये थिक भी हो चुका है। इसे हम कांच के जार में भर लेंगे और इसे फ्रीज में रखकर तकरीबन हम इसे दो से तीन महीने आराम से यूज कर सकते हैं।
मैं जैम को ब्रेड के ऊपर स्प्रेड कर कर दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से स्प्रेड हो रहे हैं, देख सकते हैं। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएँ।